रेडमी के 7a device के लिए एक लेटेस्ट अपडेट आया है 12.5 का, जिसके बाद इस फ़ोन के अंदर जान काफ़ी ज़्यादा आ गई है और पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिले हैं और कुछ नए फीचर्स भी मुझे नज़र आए हैं, जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और अगर आप एक रेडमी के 7a device के यूजर्स हो तो भाई इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ताकि उन्हें भी पता चल जाए कि हाँ भाई एक नया अपडेट आया है और उसमें क्या कुछ हमें नया देखने को मिलता है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं एक चीज़ यहाँ पे कंफर्म करना चाहूँगा, आपके डाउट्स क्लियर करना चाहूँगा। आप देख रहे हो कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है 12.5.2, जबकि आपका इंडियन डिवाइस है तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 12.5.1, क्योंकि जो 12.5.2 है ये global का अपडेट है और जो इंडिया का स्पेशल अपडेट है वो है 12.5.1, और दोनों के अपडेट में सेम चेंज लॉग देखने को मिलता है और सेम चीज़ें आपको कस्टमाइजेशन देखने को मिलेगा। इसका फ़ोन का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया था एक टाइम पहले, तो मैंने global पे स्विच किया था और जब से मैं global ही यूज कर रहा था इसलिए मुझे यहाँ पे global का अपडेट मिला है, लेकिन ये डिवाइस जो है वो इंडिया का है। अगर हम फाइनल चेंज लॉग की बात करें तो आपको अपडेटर में ज़्यादा कुछ नज़र नहीं आएगा सिवाय ऑप्टिमाइजेशन वगैरह के, लेकिन वहीं पे जो जो ऑफिशियल अपडेट प्रोवाइड करते हैं टेलीग्राम पे, वहाँ पे आप चेक करोगे तो आपको काफ़ी कुछ नई चीज़ें देखने को मिलेगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये है हमारा 12.5.1 Redmi 7A device का अपडेट जो कि यहाँ पे है, और इसका डिटेल मैंने टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड किया है, जहाँ पे फुल चेंज लॉग में ऑप्टिमाइजेशन है, नोट्स के अंदर कुछ इंप्रूवमेंट किए गए हैं, System में सिक्योरिटी नवंबर का कर दिया गया है, कुछ ऑप्टिमाइज किए गए हैं, कुछ नए रिंगटोन्स वगैरह ऐड किए गए, थीम्स को ऑप्टिमाइज किया गया है, प्राइवेसी में कई सारी चीज़ों को इंप्रूव कर दिया गया है, System एनिमेशन पे थोड़ा बहुत ध्यान दिया गया है, साउंड्स में इंप्रूवमेंट किया गया है, IEMI के अंदर कुछ नए और फंक्शन वगैरह है जो ऐड किए गए हैं। तो चेंज लॉग के हिसाब से तो काफ़ी कुछ नया है जो कि इंटरनली चेंज किया गया है, लेकिन अगर आप ओवरऑल एक लुक डालोगे ना इस डिवाइस के अंदर कि क्या नया है, तो ऐसा कुछ खास नया दिखाई नहीं देता। तो आते हैं अबाउट के ऊपर और आपके डाउट क्लियर हो गए हैं कि भाई ये 12.5.2 क्यों है। तो टेंशन मत लेना कि भाई 2 का दिखा रहा है, हमें तो 1 का चाहिए। सेम चीज़ें होने वाली है, सेम फीचर्स होने वाला है, सेम परफॉर्मेंस होने वाला है, बस global और इंडिया की वजह से नंबर चेंज हो गया है। ओके, तो यहाँ पे आप देखोगे कि भाई यहाँ पे भी आपको 11 मंथ का ही यानी नवंबर का ही सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है। सिक्योरिटी के अंदर भी कोई बदलाव नहीं है। एंड्रॉयड 10 पे ये भी रन कर रहा है और बाकी यहाँ पे टू जी वाला मेरे पास वेरिएंट है जो कि एक ही आया था, डबल तो आए नहीं थे थ्री जी वाला। और यहाँ पे भाई ये इन्हेंस अपडेट नहीं है, अगर इन्हेंस होता तो हमें मेमोरी एक्सटेंशन देखने को मिलता और भाई इस फ़ोन के अंदर और जान आ जाती है मेमोरी एक्सटेंशन आ जाने के बाद, क्योंकि ये बिल्कुल ही बीच में बेकार हो गया था। बट यहाँ पे अब काफ़ी स्मूथ मुझे फील हो रहा है इस अपडेट के बाद और काफ़ी हद तक ये यूजेबल बन चुका है। लेकिन यहाँ पे मुझे कोई भी System के ऐप्स के अपडेट नज़र नहीं आए, तो आप चेक कर लेना कि आपको अपडेट नज़र आते हैं या नहीं। और यहाँ पे जो आपको गूगल प्ले System update दिखाई देते हैं ना, ये आप देख सकते हो 1 जनवरी का सबसे लेटेस्ट हो चुका है, जबकि MIUI का सिक्योरिटी पैच थोड़ा ओल्ड ही देखने को मिलता है। तो आप इसे चेक कर लेना, अगर आपका अपडेटेड नहीं है तो मैनुअली ये ऑटो अपडेट हो जाता है कभी-कभी, और कभी-कभी हमें मैनुअल अपडेट करना पड़ता है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है।
इसके अलावा इसका जो सिक्योरिटी ऐप है इसमें आपको थोड़े से चेंजिंग देखने को मिल जाते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे सर्च करूँ सिक्योरिटी तो एक चीज़ आप और नोटिस करोगे कि मैं यहाँ पे सिक्योरिटी सर्च करता हूँ तो उसके शॉर्टकट नजर आते हैं, डायरेक्ट ऐप सामने निकल के नहीं आता। तो आप अपना चेक करना कि क्या आपका सही से सर्च कर रहा है यहाँ पे पोको लॉन्चर या जो MIUI का लॉन्चर आप जो यूज कर रहे हो वो, या फिर आपका है जो कुछ इसी तरीके से दिखाई दे रहा है, क्योंकि मेरा भाई पूरा का पूरा एप्लीकेशन शो नहीं करता है, उसके कुछ शॉर्टकट्स यहाँ पे दिखाई देते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे डायरेक्ट ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद मैं आपको लेके चलता हूँ इसके बैटरी और बाकी अदर है जो यहाँ पे गेम टूर वगैरह के ऊपर के क्या नया देखने को मिलता है। और battery profile same to same है और बैटरी बैकअप भी मुझे यहाँ पे काफ़ी कमाल का मिलता है, क्योंकि मैं इसे फिलहाल करीब फाइव डेज से यूज कर रहा हूँ। जब ये पायलट टेस्टर के लिए रोल आउट हुआ था ना, जब ये मैंने डाल लिया था और जब से ये यूज हो रहा है और आज के डेट में ये फाइनली नॉर्मल यूजर्स को मिलना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने गेम टर्बो और वीडियो टूल बॉक्स को एक्टिवेट कर रखा है। तो वीडियो टूल बॉक्स मैंने डाला है गैलरी के ऊपर। तो अगर हम गैलरी के ऊपर स्विच कर जाते हैं और यहाँ पे स्वाइप करें तो आप देखोगे यहाँ पे ओल्ड लुक ही देखने को मिलता है, कुछ भी नया नहीं दिखाई देता। लेकिन आप नोटिस करोगे कि हमारा गैलरी अप टू डेट हो गया है, जिसमें ऑल और कैमरे का साइन आ रहा है, जो कि पहले हमें दिखाई नहीं देता था। स्लाइड करते हैं इधर तो यहाँ पे आपको तीन नए और ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं जो कि पहले नहीं थे, तो ये भी इंप्रूवमेंट आ गया है। अनदर अगर हम किसी भी है जो फोटो को क्लिक करें और उसे हमें जो एडिट करने की कोशिश करें जस्ट लाइक this, तो यहाँ पे जो हमें पहले टेक्स्ट दिखाई देते थे ना, ये काफ़ी लाइटर थे, बट अब यहाँ पे आपको थोड़ा बोल्ड देखने को मिलता है। और अभी आपने नोटिस किया होगा कि काफ़ी ज़्यादा नेम देखने को मिले थे और फिर से ये एडजस्ट हो चुका है। तो भाई काफ़ी कम ऑप्शन है, आते तो हैं बट सर्वर से लॉक है, इसकी वजह से यहाँ पे दिखाई नहीं देता। तो ये टेक्स्ट भी आपको थोड़ा चेंज दिखाई देता है, क्योंकि फॉन्ट में भी इस बार थोड़ा बहुत बदलाव किया गया है। बाकी यहाँ पे आप देखो ये लॉक और अनलॉक का जो है ना साइज, ये भी थोड़ा अलग है और इसके एनिमेशन में भी आपको थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा होगा, जो कि मैं यहाँ पे लॉक एंड अनलॉक कर रहा हूँ तो आपको फील हो रहा होगा। तो इसमें भी मुझे थोड़ा सा बेटर लगा है पहले के कंपेरिजन में। अगर हम गैलरी के अंदर सेटिंग में आए तो यहाँ पे आपको क्लाउड का साइन देखने को मिलता है, जहाँ पे अगर आप इसे टर्न ऑन कर देते हो तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखाई देगा, जिसमें कितना स्टोरेज है, कितना आपने है जो यूज़ कर लिया है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे नज़र आएगी। बाकी आप यहाँ पे टर्न ऑफ भी कर सकते हो, क्योंकि भाई आपका जो डेटा है वो खर्च होगा यहाँ पे फोटोज वगैरह अपलोड होने में, तो आप देख लेना कि आपको ऑनलाइन स्टोर करना है या फिर नहीं करना है। तो मैंने तो भाई यहाँ पे फाइनली है जो टर्न ऑफ कर दिया है। अरे भाई पीछे निकलना, हाँ टर्न ऑफ हो गया, ठीक है। उसके बाद हमारा जो थीम स्टोर है इसमें भी थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइजेशन है जो आ चुके हैं, जिसकी वजह से कुछ नया लुक देखने को मिलेगा। और जो MIUI 13 मिलने वाला है ना बाकी डिवाइसेज को, शायद इसको नहीं मिलेगा, तो उसके कुछ यहाँ पे वॉलपेपर भी आ चुके हैं लाइव वाले, जो कि डायनेमिक वॉलपेपर है। उसके लिए बस आपको वॉलपेपर सेशन पे जाना है और यहाँ पे सर्च कर देना है MIUI 13। भाई बहुत सारे ऐसे डिवाइसेज हैं जिनको अभी तक MIUI 13 का वॉलपेपर नहीं मिला है 12.5 के अंदर, बट हमारा जो Redmi 7a जो कि भाई एंड्रॉयड 10 पे रन कर रहा है, इसका अपडेट बंद होने को है, लेकिन भाई इसे MIUI 13 का वॉलपेपर प्रोवाइड किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो ये चीज़ें देख के मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बट ये डायनेमिक यानी लाइव वॉलपेपर है तो मे बी आपके System को थोड़ा सा स्लो कर सकते हैं। तो भाई यूज करने से पहले सोच लेना कि आपको इसे यूज करना है या नहीं। अगर आपको फील होता है कि हाँ भाई ये System को स्लो कर रहा है और ज़्यादा बेकार हो रहा है तो इसे आप यूज मत करना। लेकिन भाई अच्छी बात है कि MIUI 13 का लाइव डायनेमिक वाला वॉलपेपर आपको देखने को मिला है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि ये DOWNLOAD हो चुका है। अब मैं फिलहाल इसे अप्लाई कर देता हूँ लॉक एंड होम पे, और अप्लाई का जो एनिमेशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना, ये भी थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का है, इसमें भी थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया है। और जो भी आप डायनेमिक या लाइव वॉलपेपर DOWNLOAD करोगे वो आपको प्रोफाइल के अंदर वॉलपेपर के अंदर यहाँ पे माई वॉलपेपर पे नजर आएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हो, मैंने पहले भी एक DOWNLOAD किया था। तो यहाँ पे ये तो अप्लाई हो चुका है, बट होम स्क्रीन पर अभी तक लोड नहीं लिया। जैसा कि मैंने बताया कि भाई ये फ़ोन कैपेबल नहीं है, आप यूज करते हो तो मे भी आपको दिक्कत आ सकती है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे ब्लैक वॉलपेपर देखने को मिल रहा है, कोई भी बदलाव नहीं आया। तो इस चीज़ का आप ध्यान जरूर रखना, क्योंकि हमारा जो प्रोसेसर है उतना ज़्यादा कैपेबल नहीं है। बाकी हम विजट्स की ओर आते हैं तो यहाँ पे कुछ खास नए विजट्स देखने को नहीं मिलते, बट फोटो के कुछ आपको नए दिखाई दे रहे हैं। और गैलरी हमारा अप टू डेट हो चुका है, तो इसके भी कुछ वीडियोस वगैरह आपको देखने को मिल रहे हैं, जो कि आप ड्रैग करके अपने होम स्क्रीन पे ला सकते हो और सेट कर सकते हो। और इसके ऊपर प्रीव्यू के रूप में कौन सा वॉलपेपर आपको दिखाई देना चाहिए वो भी आप कुछ इस तरीके से ओके करके है जो सिलेक्ट कर पाओगे, और यहाँ पे उसके प्रीव्यू को आप एडजस्ट भी कर सकते हो और डन कर दो। उसके बाद आपको यहाँ पे इसका प्रीव्यू देखने को मिलेगा। तो ये भी चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। साथ ही साथ गैलरी अपडेट हो गया है, तो हमारा जो स्क्रीनशॉट का एडिटर है ये भी भाई अपडेट हो चुका है, जिसके अंदर आपको एडवांस एडिटिंग वाले टूल्स देखने को मिल जाते हैं, जिस पे आप यहाँ पे कई सारे कलर कर सकते हो, यहाँ पे कुछ और एडिटिंग कर सकते हो, पेंसिल वगैरह कर सकते हो, इरेज कर सकते हो, ड्राइंग बना सकते हो, टेक्स्ट वगैरह डाल सकते हो, जो कुछ भी आपको करना है वो चीज़ें करके आप इसे सेव करके अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी शेयर कर सकते हो। तो गैलरी फाइनली है जो फुल्ली अप टू डेट हो चुका है। साथ ही साथ आप किसी भी फ़ोटो को अगर पिक करते हो और शेयर करने की कोशिश करोगे अपने दोस्तों के साथ, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा प्राइवेसी प्रोटेक्शन का ऑप्शन। साथ ही साथ आप किसी भी गैलरी के अंदर फोटो को पिक करते हो, कुछ इस तरीके से शेयर करने की कोशिश करोगे स्वाइप अप करके या फिर यहाँ से, तो यहाँ पे प्राइवेसी प्रोटेक्शन का नया साइन देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप अपने फ़ोटो के डायरेक्ट लोकेशन को और भाई बाकी मेटा डेटा को भी हाइड कर सकते हो, ताकि जब भी आप कोई फ़ोटो शेयर करो तो आपके जो ओरिजिनल डिजिटल आइडेंटिफिकेशन है वो हाइड रहे, शेयर ना हो। तो ये भी फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि दिखा रहा है यहाँ पे कि कहाँ पे जाके आपको ऑफ करना है, go to gallery, setting to view more options वगैरह। तो इस तरीके से प्राइवेसी के अंदर भी थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइजेशन है जो किया गया है। रही बात कैमरे की कि कैमरे के अंदर क्या कुछ नया मिलता है, तो कैमरा सेम टू सेम पहले जैसा ही है, कुछ भी मुझे यहाँ पे नया और स्पेशल देखने को नहीं मिला है, तो इसमें कुछ खास आपको दिखाई नहीं देने वाला।
बाकी अगर हम अपने सेटिंग की बात करें तो सेटिंग में मुझे कुछ खास नया देखने को नहीं मिला है। करीब करीब सारी चीज़ें पहले जैसे ही देखने को मिल जाती है, जिसमें कोई खास बदलाव नहीं है। और कंट्रोल सेंटर आपको ब्लर इफेक्ट नहीं मिलता है, नॉर्मल सा देखने को मिलता है। लेकिन हाँ, यहाँ पे ये पहले काफ़ी ज़्यादा लैगी था, तो अब यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिला है। डायरेक्टली वन टैप में है जो नीचे ड्रॉ हो जाता है, जबकि पहले काफ़ी ज़्यादा इरिटेट करता था। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे काफ़ी हद तक सही लगा है। जैसे कि आप देख सकते हो नोटिफिकेशन ड्रॉअर हो या फिर हमारा कंट्रोल सेंटर हो। और वॉल्यूम पैनल का जो लुक है वो सेम टू सेम पहले जैसा ही है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया, क्योंकि अगर कर दिया जाए तो हमारा System उतना कैपेबल नहीं है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इशू आएंगे। तो भाई इस बार का जो अपडेट है मुझे रियली में काफ़ी पसंद आया है, पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ चुकी है इसके यूआई के अंदर, परफॉर्मेंस के अंदर। तो अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं किया है और आप टेंशन ले रहे हो कि अपडेट करना चाहिए या नहीं, तो मैं तो कहूँगा भाई आप अपडेट कर लो, आपको काफ़ी ज़्यादा बेटर फील होने वाला है इस फीचर्स को यूज करने के बाद, अपने फ़ोन को अपडेट करने के बाद। और रही बात गेम टर्बो, जो कि अभी तक मैंने आपको नहीं दिखाया है, तो इसे मैंने सीपीयू थ्रोटल पे रन कर रखा है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि जैसे मैं गेम टर्बो को यहाँ पे ओपन करता हूँ, यहाँ पे आपको वॉइस चेंजर तो मिलने वाला है नहीं, आप इसकी उम्मीद भी मत करना, क्योंकि कई सारे डिवाइसेज को नहीं मिला है जो कि काफ़ी अच्छे खासे फ़ोन है, तो यहाँ पे जाहिर सी बात है नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है स्टॉप वॉच, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो गेमिंग के टाइम में ये दिखाएगा कि आपने कितने तक गेम वगैरह प्ले किया है, जिसमें से चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो ये भी चीज़ें यहाँ पे नज़र आती है। लेकिन अब फाइनल बात करें भाई कि इसमें आखिर परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है सीपीयू टोटल वगैरह का, जो कि हमेशा मैं चेक करता हूँ। तो गैलरी के अंदर आ जाते हैं भाई, आ जा गैलरी के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे भाई बैक हो जा, बैक हो जा, हाँ ये आप देखोगे कि ये है हमारा गीकबेंच का रिजल्ट, जिसमें सिंगल और मल्टी आप देख पा रहे हो, ठीक ठाक मैं कहूँगा अच्छा है। और ये है हमारा सीपीयू टोटल जो कि 93 का गया है भाई। यहाँ पे इतना लो एंट्री वाला हार्डवेयर है, प्रोसेसर है, फिर भी 93, जबकि जो ट्रिपल एट है वो भाई <laughs> 70 और समथिंग देता है। तो भाई ये रिजल्ट मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है और काफ़ी ज़्यादा यूजेबल भी मैं कहूँगा। इसके अलावा इसका जो नोटपैड है ये भी थोड़ा सा अपडेट हो चुका है और यहाँ पे काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे फिर से नोट में सर्च करूँगा, आप देखोगे भाई नोट के शॉर्टकट्स वगैरह आ रहे हैं, लेकिन नोटपैड यहाँ पे सामने नहीं आया। तो डायरेक्ट यहाँ से ओपन करेंगे, इसमें भी काफ़ी कुछ आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे क्विक नोट का भी आपको शॉर्टकट देखने को मिलता है, जो कि आप ओपन कर सकते हो। ओपन करने के बाद इसका क्विक बार देखने को मिलेगा, जो कि आप कहीं से भी इसे एक्सेस कर सकते हो। और जो भी नोटपैड आपने सेव कर रखा है उसे आप यहाँ पे एक्टिव कर पाओगे या फिर कहीं से भी सेव कर सकते हो। तो ये भी फीचर्स मुझे काफ़ी पसंद आया और आपके काफ़ी काम आने वाला है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे क्रोम पे आ जाता हूँ और मान लो कि ये रहा हमारा क्रोम, और क्रोम पे कोई ऐसा पेज है जो कि आपको बुकमार्क वगैरह करना है, आप फ़ोन वगैरह रीसेट करते रहते हो, तो भाई यहाँ पे आप क्रोम के ऊपर जाके आप है जो डायरेक्टली इस लिंक को ओपन करो। उसके बाद यहाँ पे एडिट के आसपास आओ और इसे कॉपी कर लो। जैसे आप कॉपी करोगे नोटपैड अगर ऑन रहेगा तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप देखने को मिलेगा, जिस पर टाइप करते ही आपका जो नोटपैड में वो लिंक सेव हो जाएगा। और बाद में जब मर्जी हो कहीं से भी आप नोटपैड को इस तरीके से ड्रॉ करो, यहाँ पे आ जाओ, आपको नोटपैड के अंदर ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो कि अभी मैंने सेव किया था। और इस पर क्लिक करोगे आपका वो लिंक देखने को मिल जाएगा, यूआरएल वगैरह, या सम टाइम भाई आपके पास फोटो वगैरह भी रहेंगे ना, उसे भी ये सेव कर लेता है। और अभी आप देख सकते हो सेविंग आइटम चल रहा है, अब ये सेव हो चुका।
तो यहाँ पे ओपन करोगे तो आपको पूरा नोटपैड का डिटेल वगैरह टेक्स्ट वगैरह देखने को मिलेगा और उसका लिंक वगैरह भी देखने को मिलेगा, जो कि आप कॉपी करके डायरेक्टली है जो ओपन कर सकते हो कहीं पे भी। तो ये भी आपको इंप्रूवमेंट नज़र आता है। तो ऐसे कई सारे छोटे मोटे इंप्रूवमेंट किए गए इस अपडेट के अंदर और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपका यूआई पहले से काफ़ी हद तक स्मूथ हो चुका है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी पसंद आया। आपका क्या ख्याल है, आपको अपडेट मिला या नहीं भाई बताना ज़रूर। और रही बात लॉन्ग टर्म REVIEW की, तो मैं ट्राई करूंगा, ऐसे तो ये लॉन्ग टर्म का ही REVIEW है क्योंकि भाई पहला जो अपडेट आया था टेस्टिंग के टाइम पे तब मैंने आपको वीडियो नहीं दिया था जब से ये यूज हो रहा है और मुझे यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं लगी है इसके अंदर। तो रही बात लॉन्ग टर्म REVIEW की, तो भाई एक तरह से लॉन्ग टर्म का ही REVIEW है। मैं काफ़ी दिनों से इसे यूज कर रहा हूँ और काफ़ी टाइम पहले ही ये आ गया था और मुझे ऐसा कोई खास दिक्कत नहीं आया, भले ही यहाँ पे मुझे इंप्रूवमेंट फील हुई है। तो मैं इस अपडेट से निराश जरा सा भी नहीं हूँ। तो मैं आपको भी सजेस्ट करूँगा, अगर आप पक गए हो अपने फ़ोन के बेकार परफॉर्मेंस से तो इसे अपडेट कर लो, आपको काफ़ी बेटर फील होने वाला है। So thanks for watching, bye bye.